तो यह है मंदिर इसमें अभी हम चलेंगे अंदर और आपको विउ दिखाएंगे विजट करेंगे तो इसे यह बेल पतर है यहां पर बेल पतर भी लगए हुआ है क्यूंकि सामने बोगंशिव का मंदिर है और इस साइड पर बोगंशिव को बेल पतर चड़ाई भी जाती है अब का नाम जान मुहमंद आपका इस साइड पे मंदिर है और यहां पे थोड़ा किचन बना हुआ है इनकी तरफ से बंडा रहा है ना 24 गंटे को यातरी वगिरा आप अजरी तो यह मंदिर का काफी पुराना भी है लग़ाए और यहां पर इंडिया पाकस्तान साथ में तन जी जो खतम हो गया था जब बास आई जो पाकस्तान अलग हो गया दो मार्शला लगी दिन अजो छतब ओगया था यह खतम हो गया था उसके बाद जो अमाई है म्हदा झांत जोने जी के दौर में रोड नो इसके हुआ रोड इसके हुआ विल्सर था ये आप लोग में अप लोग कैसे अमीद रहें ठीक टाक हूं के और आज मैं जा संगरजले संद के शेहर है संगरवा हम पे मौझूद हूं वहां पर एक मंदिर है वह आप करते हैं तो यह इनका गाउं भी में विजर कराऊंगा और अपने बारे में कुछ बता हूँ मेरा नाम दिलिव कुमार है मैं सांगड शहर से हूँ और यहां पर रियाश करते हैं और काम बलक्षान में करते हैं गौधर में यह दो समारा मिरपूर खाथ से आया हुआ यहां पर करते हैं शूट करते हैं यह साय거든 काम सब्सक्रा करते हैं ना करते हैं मंदर की काफी पूराना मंदर बी इस्ट्रीख वारे में इतना पता नहीं कर पता करेंगे उन से और जो भी हुँआ आप लोगों को दिखाएंगे 120 में चलेंगे हम दिलिव कुमार हमारे वातेद वीन इस फेड पर गाओं और करीम में कोई सिटी नहीं आती यहां पर तकरीबन जो है सुनसानी रास्ता एस जो है और सामने ही सामने मंदिर हम जाहेंगे यह जाएंगे यह और सीधा मंदिर की तरफ ही जादा है प्राइब शुच्छ यह जो पहुंच गए और यह मंदिर आप दिखाते हैं अंदर चल के वियापको यहां से अब फ्रेंज तो यह मंदिर और इसमें अभी हम चलेंगे अंदर और आपको वियू दिखाएंगे विजट करेंगे तरहा कुछ मंदिर है यहां से तो एंटर होते ही श्री अनुमा जी का मंदिर आता है एक सामने तो इसके अम दर्शन करते हैं अभी कि श्री बज्यम बली का मंदिर है फ्रेस्ट अंदर एंटर होते ही और आप अंदर प्रेंश तो यह अंदर कभी होगा है मंदिर के दीवारों के चारों तरफ जो है चित्र लगे हुए है भागान विश्यनु जी के बहुत शीडी के माता रानी के और लश्मी माता के भागान शिव के तो चारों तरफ इसा इंटर पैस है वह उपर के तरफ जुमर आता है तो यह है श्री दिरेजगिर स्वामी की समाधी जहां पर दूप वगिरा करते हैं और यहां पर परशादी वगिरे चड़ाई जाती है तो सामने ही इस साइड पर मंदिर है और यहां पर थोड़ा किचन बना हुआ है इनकी तरफ से बंडा रहा है ना 24 गंटे को यातरी वगिरा आते हैं उनके लिए खाना वगिरा यहां बंदो बस्त होता है खाने का और चाहें वगिरा चलती है हो दो तीन में नहीं हो इससे पहले कौन था पैर श्यो प्रावल ऑन खाने की जगारे कौः तो यह जो विए तुर दूरत तो करीम में कोई सब्सक्राइब नहीं है यहां पर इनके लिए बंडार वगरे सारा तायर करते हैं बाकी जो है व्यू आपको आगे दिखाते हैं उनके बारे हिस्ट्री के बारे में थोड़ा बहुत पता करते हैं फ्रेंस यह पुरी मड़ी नाम से धाम है धीरजगीर स्वामी के नाम से तो यह पानी की टंकी है उपर और ओम दिखा हुआ है यह इंटिफेस है तो यहाँ पर कंस्रेक्श्न का काम भी चल लाए थोड़ा बन आगे मंदिर भी थोड़ा बहुत बनने यह जो आल यह बंडारे क जान मुहमद आपका मुम्मद नदीम मुहमद नदीम और जान मुहमद ये मुसलिम भाई है किद्नी मज्दूरी में की तक एक दिन की नहीं होती है और यह मजदूरी काम कर रहे तो मसलिम भाई है इस साइड पर इवेंट वगरा होता है तो बंडार वगरा करते हैं इस साइड पर लिडिस हाल होता है तो यह दाजा है पिछे का मरी साइड पर मंदिर आ पिछे का एरिया जहां पर वाश्रूम बने हुए है इस साइड पर दरीक हमार साथ अद्रीब आये पहले आए पेस मंदिर में लुप पहले आते हैं कभी यहां पर मेला वागेरा लगता है जा कुछ ऐसा कुछ आई हम लोग शीवलिंग और गवान शीव वान शीव की दरखत नीचे इस इस साइडे पे शीवलिंग रगाई विये यह मंदिर है इस साइड पे बनना भी की यह माता का मंदिर है इस साइड पर अंदर है माता रानी का मंदिर है एक है। साथ में धुमंड जी है और यहां पर धूप करने के लिए हवन वगर करते हैं वह इसके लिए यह रखावा है कुण पृद्र नारियल भी हमें शाथ में इस University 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 साथ में यहa काफी पुराना भी यह लग रहे है यह पे काफी इंटर की अचिन फेच्शिंट काफी उच्छी है यह यह संस्थ来ए नहीं रिये लिए ऑम का दिन सब्राना फेहिए मंदिर कंश्राइब सेग्य इनसे भी बात करते हैं और आपको बता थे तो नमस्ते नमस्ते तो आपका नाम मेरा नाम है रावत राम तो आप कितने टाइम से यहां पे रह रहे हें। और हमाई उटियस को कुछ मंदिर के बारे में इस्टोरी कुछ पताएं जाखें। इज़ो इंडिया-पाकस्तान-साथ में था ना ? यह पुराना मंदर है गुरु दिरिव्जगिर का अजा वह प्राणम नंदार आ गुरु दिरिजिनोर्वा है जी यह यह पुराना मंदर आय इस पृराणम नंदर भ ना मॉष्वलात गार्न में लेंडर जो खातम हो गया जयंता खाहिए जब पाक्स्ता ना कई ता leaf that मोटी ने गार्संर बाटीומ हो गया थै पर आप पर आए तो पर जो बार बात और इस तरह सीधा यह जो बार चलके बीद्ट आपको दिखाएंगे वहां से नजरा तो उस रोड के बाद जो इस टेक्टर विक्टर यह उपर सिदाई कि इस ता ना जी तो खराब हो गया फणी चकर यह वह वह भी खराब हो गया उसके पेट तो फिर उन लोग उने इदर जो रहते थे उन लोग उने बोला कि यह पुराना मंदर है गुरु दिरीजगीर का रोड इससे हटा दो पिर उनों एटा याने तो फिर इसके उपर जड़ा ना तो वो टेक्टर वेक्टर खराब हो गई बाद में यह जाहर हो गया दो ग बगत नतर नाम था उनका उसका नाम था उनका उसका नाम था उनका उसका नाम था रहता था उसने शेवा की यह आबाद हो गया अबाद होने के बाद वो इदर पंटी साल रहे हैं पंटी साल रहे हैं पंटी साल रहे हैं पंटी साल वो इदर शेवा की उसके बाद उसने दो खितकर आपको कितना अशा हो गया notamment postνε cell क ji match मुझे हो गया है त्टोडन सा उके यहाज मैं इतर आऑ झाक कर गया मैं उसके अवर wspƯ चाल कि ऑन घ्रलीकल देन की समाधि है और भूद्धिश्समाद की है चुח क्यिए समाधिय है1 आपको छूपना मानको कुछ समाधिय है तो बागी आपको बाहर का विउ दिखाता है तो इसे जैसे रोड बनना था गंग्सर्शक काम चलना था रोड का तो मार्चला के दोर में जैसे रोड का काम चलना जैसे अंग्रेश चले गए तो बारत अलगवा पाकिस्तन लगवा तो रोड का काम चलना था तो तो आगे काम रुप जाता था नहीं हो तो काफी दिनों के दिनों से परियास किया कोशिश करी लेकिन काम नहीं बागे तो उसके बाद जो मकामी लोग कि यहां पे पूस्ताज की कि यहां पे क्यों रुपह स्थान है तो इनोंने जाकर यहां पोड़ा सिचाल डिवारी कर अपना यह शायटी पर करके और गोड़ को मोड़ लिया उसके बाद जो है इस धाम यहां पे लोग रहने लगे और यहां पे एक मंदिर खूसरत मंदिरा तो आपने देखा कि यहां सुमसान रिलाइगा है कोई का करीम में कोई सिटी भी नहीं आती है तो यह इस्ट्री है इस मंदिर पर अंदर एंटर होते ही यह उपर ओम लिखा हुआ है बड़क्षिरू में यह उपर देखा बिला रही है इधर बगांचिव का मंदिर है इसाइट पर बेल पतर है hospital है और मंदिर आप ऐसे चेड़ा है यह जो तस्वीर है यह रहते थे और्दू में दिखावाई श्री नथर राम साफ यह शेवा करते थे यहां पर कितना अर्सा करते हैं प्रवाट रावत राम अभी तक शेवा करता हैं मंदिर की कर दो कर दो को रुड़े का कि रोड रहा है इस Feet 벌써 तर्फ कर दिया गया पढ़ा हैं मंदिर का लाड़ कते हैं हृ eine तो नहीं काम कर प्याइए थैसे सचा गया एक हम फिर यहां के मक्यमिन लोगों ने बता है यहां पर मंदिर है ऐसा है निया सभी तो फिर मंदिर को काइम किया गया है अ कि अगल बाई है यह चलें यह हैं मंदिर मंदिर का बाहर से लुक को देखने यह रोड के बारे में बता रहे थे यहां से टरं करके और आगे से तर्ण कर दिया गया इस रोड को क्योंके यहां पर सीधी गाड़ी नहीं आ रही थी कोई भी कंसेक्शन का काम जो है वह सीधा नहीं चल रहाता है जो मंदिर की जगह वहीं पे रहनी थी और रोड को मोड लिया गया